परिचय। राहुल, आज भारत जीतेगा। हाँ, भारत ही जीतेगा पिताजी। रन रेट का ग्राफ देखो, भारत वेस्टइंडीज से ऊपर है। पिताजी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि यह ग्राफ क्या दर्शा रहा है। बेटा, मूलतः ये एक्स अक्ष और वाई अक्ष को दर्शा रहा है, जिसमें ओवर के हिसाब से रन रेट दिया है। ठीक है, क्या आप मुझे इसके बारे में और ज़्यादा बताएँगे? हाँ, क्यों नहीं, निश्चित रूप से। इस पाठ में आप निर्देशांक ज्यामिति की अवधारणाओं के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। दो निर्देशांकों के बीच की दूरी को ज्ञात करना, रेखाखंड को अनुपात में विभाजित करना, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना जिसके शीर्ष दिए हों। दूरी सूत्र। जब दो बिंदुओं के निर्देशांक पता हों तो हम उनके बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कल्पना कीजिए कि दो बिंदु ए और बी हैं। एक समकोण त्रिभुज बनाने के लिए हम ए और बी से जाती हुई एक रेखा खींच सकते हैं। अब पाइथागोरस प्रमेय के प्रयोग से हम प्राप्त करते हैं ए वर्ग जमा बी वर्ग बराबर सी वर्ग। अब ए और बी बिंदुओं को चिन्हित करते हैं। एक्स ए का अर्थ है बिंदु ए का एक्स निर्देशांक, वाई ए का अर्थ है बिंदु ए का वाई निर्देशांक। क्षैतिज दूरी ए एक्स ए घटा एक्स बी है। ऊर्ध्वाधर दूरी बी वाई ए घटा वाई बी है। अतः अब हम समीकरण को सी के लिए हल कर सकते हैं, जो कि दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी है। यह होगा सी वर्ग बराबर ए वर्ग जमा बी वर्ग। अब ए और बी का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है सी वर्ग बराबर एक्स ए घटा एक्स बी का वर्ग जमा वाई ए घटा वाई बी का वर्ग। अंतिम परिणाम है सी बराबर एक्स ए घटा एक्स बी का वर्ग जमा वाई ए घटा वाई बी वर्ग का वर्गमूल।
उदाहरण, चित्र में दिखाए गए बिंदुओं के बीच की दूरी को ज्ञात करें। हल, दूरी सूत्र के द्वारा c बराबर एक्स ए घटा एक्स बी का वर्ग जमा वाई ए घटा वाई बी का वर्ग का वर्गमूल। अतः इस समीकरण को हल करने पर हमें c बराबर ग्यारह दशमलव छह छह प्राप्त होगा। X और y के बीच संबंध ज्ञात करें, जहाँ बिंदु x, y बिंदुओं 6, 2 और 8, 4 से समदूरस्थ हों। हल। हम मान लेते हैं कि P, x, y बिंदु A 6, 2 और B 8, 4 से समदूरस्थ है। प्रश्न के अनुसार AP बराबर है BP के, इसलिए AP का वर्ग बराबर होगा BP वर्ग के। अतः नीचे दिए गए समीकरण को हल करने पर हमें x जमा y बराबर 10 प्राप्त होगा। विभाजन सूत्र। विभाजन सूत्र। बिंदु P, x, y जो बिंदुओं A, x एक, y एक और B, x दो, y दो को मिलाने वाले रेखाखंड को आंतरिक रूप से m एक, m दो के अनुपात में विभाजित करता है। उसके निर्देशांक हैं m एक, x दो जमा m दो, x एक बटे m एक जमा m दो, m एक, y दो जमा m दो, y एक बटे m एक जमा m दो। इसका ग्राफीय निरूपण नीचे दिए चित्र में देख सकते हैं। विशिष्ट स्थिति। रेखाखंड का मध्य बिंदु रेखाखंड को एक बटे एक के अनुपात में विभाजित करता है, इसलिए बिंदुओं A x एक, y एक और B x दो, y दो के योग के मध्य बिंदु P के निर्देशांक हैं। X एक जमा x दो बटे दो, y एक जमा y दो बटे दो।
उदाहरण, बिंदुओं A ऋण पाँच, आठ और B एक, ऋण सात को मिलाने वाले रेखाखंड को बिंदु ऋण तीन, दो किस अनुपात में विभाजित करेगा? हल। मान लेते हैं अनुपात के बटे एक है। विभाजन सूत्र के अनुसार ऋण तीन, दो बराबर के ऋण पाँच बटे के जमा एक, ऋण सात के जमा आठ बटे के जमा एक। इसलिए ऋण तीन बराबर के ऋण पाँच बटे के जमा एक, ऋण तीन गुणन के जमा एक बराबर के ऋण पाँच, ऋण तीन के ऋण तीन बराबर के ऋण पाँच, ऋण तीन के ऋण के बराबर ऋण पाँच जमा तीन, ऋण चार के बराबर ऋण दो, के बराबर एक बटे दो के, अतः अनुपात के अनुपात एक बराबर एक अनुपात दो हुआ। त्रिभुज का क्षेत्रफल। पिछली कक्षाओं में जब त्रिभुज के आधार और ऊंचाई दिए होते थे तो हम उसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए निम्न सूत्र का प्रयोग करते थे। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। मान लीजिए ABC एक त्रिभुज है, जिसके शीर्ष A x एक वाई एक, B x दो वाई दो और C x तीन वाई तीन है। तो इसका क्षेत्रफल निम्न सूत्र से ज्ञात किया जा सकता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणन एक्स एक इंटू वाई दो ऋण वाई तीन जमा एक्स दो गुणन वाई तीन ऋण वाई एक जमा एक्स तीन गुणन वाई एक ऋण वाई दो।
उदाहरण, बिंदुओं ए एक चार, बी दो तीन और सी चार दो से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल, त्रिभुज के क्षेत्रफल के सूत्र के अनुसार त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणन एक्स एक गुणन वाई दो ऋण वाई तीन जमा एक्स दो गुणन वाई तीन ऋण वाई एक जमा एक्स तीन गुणन वाई एक ऋण वाई दो हमारे पास है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो, एक गुणन तीन ऋण दो जमा दो गुणन दो ऋण चार जमा चार गुणन चार ऋण तीन। गणना करने पर हमें प्राप्त होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो वर्ग इकाई। क्या आप जानते हैं? फ्रांसीसी गणितज्ञ रेने डेकार्टेस ने निर्देशांक ज्यामिति का विकास किया। डेकार्टेस ने अपने विचारों को 1637 में ला ज्योमेट्री यानी ज्यामिति नामक टीका में प्रकाशित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। दूरी सूत्र इस प्रकार है। ए एक्स ए वाई ए और B X B Y B के बीच की दूरी एक्स ए ऋण एक्स बी का वर्ग जमा वाई ए ऋण वाई बी का वर्ग का वर्गमूल है। विभाजन सूत्र इस प्रकार है। एम एक एक्स दो जमा एम दो एक्स वन बटा एम एक जमा एम दो एम एक वाई दो जमा एम दो वाई एक बटा एम एक जमा एम दो। अगर अनुपात एक बटे एक है तो इसके अनुसार रूपांतरित सूत्र होगा। एक्स एक जमा एक्स दो बटा दो, वाई एक जमा वाई दो बटा दो। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो गुणन एक्स एक गुणन वाई दो ऋण वाई तीन जमा एक्स दो गुणन वाई तीन ऋण वाई एक जमा एक्स तीन गुणन वाई एक ऋण वाई दो।